नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study For UPSC PCS में स्वागत है। आज तारीख है 26 फरवरी 2024 ईस्वी और आज का न्यूज़पेपर आर्टिकल discussion का वीडियो होगा। ये 26 फरवरी है, फरवरी आपका बीत गया और मार्च शुरू हो जाएगा 2 से 3 दिनों में। उसके पश्चात फिर मार्च, अप्रैल, मई कुछ ही महीनों आपके पास बचेंगे। तो ढंग से थोड़ा सा पढ़िएगा। 30 सितंबर को आपका एग्ज़ाम है। बार बार मैं इसलिए कहता हूँ ताकि आपको याद रहे कि भाई लक्ष्य क्या है। ओके, और डेट के हिसाब से आप प्रॉपर प्लानिंग करके चलिएगा। पर डे का टारगेट ज़रूर रखिएगा, पर वीक का रखिएगा और पर मंथ का रखिएगा। प्लीज़ जो मैं कह रहा हूँ उसको फॉलो कीजिए, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा इस तरह से पढ़ना। सेल्फ स्टडी में एक डिसिप्लिन नहीं बन पाता है बिना एक टारगेट के, इसलिए टारगेट आवश्यक होता है जब आप खुद से पढ़ रहे हैं तो। कोचिंग में अगर आपको पढ़ाया जा रहा है तब तो फिर वही टारगेट आपके लिए डिसाइड करेंगे, आप तो खुद कुछ पढ़ ही नहीं पाएंगे, सेल्फ स्टडी के लिए समय ही नहीं मिलता है। ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा, इसको अच्छे से पढ़िएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए हेडलाइन क्या है। नीति आयोग के जो चीफ हैं उन्होंने बोला है कि पॉवर्टी लेवल जो है भारत में वो 5% से कम पर आ गया है। किस आधार पर बोला है इन्होंने? तो हाउस होल्ड कंजम्पशन एक्सपेंडिचर जो सर्वे आया है, जो कुछ दिन पहले भी मैंने आपको पिछले वीडियो मैंने पढ़ाया था कि ग्रामीण एरिया में कितना खर्चा हो रहा है फूड पर, कितना दूध पर खर्चा हो रहा है, अंडे पर कितने खर्च हो रहे हैं, लोग नॉन वेज या वेज ज़्यादा खा रहे हैं या ग्रेन्स ज़्यादा खा रहे हैं, तो इस चीज़ को लेकर एक सर्वे किया गया है। उस सर्वे के बाद पश्चात नीति आयोग के जो चीफ हैं उन्होंने बोला है कि भारत में poverty line, below poverty line BPL, इससे नीचे मात्र 5% पॉपुलेशन है। किसने बोला है? नीति आयोग के चीफ ने बोला है। कुछ महीनों पहले ही नीति आयोग ने बोला था कि भारत में करीब 21% के आसपास गरीबी है, नीति आयोग ने ही बोला था। अब नया जो डेटा HECP, क्या बोला जाता है इसको, household consumption expenditure survey HCES, इसके आधार पर ये बोल रहे हैं कि भारत में 5% ज़्यादा BPL परिवार हैं। ठीक है, 5% से कम। अब मुझे एक चीज़ बताइए, तो 88 करोड़ लोगों को फिर आप अनाज क्यों बांट रहे हैं? 88 करोड़ लोगों को अनाज किस आधार पर बांटा जा रहा है? अगर 88 करोड़ लोग वाकई भरपेट खाना खाने के लिए कैपेबल होते तो भारत सरकार कभी उनको अनाज नहीं देती। गलत कह रहा हूँ क्या, बताइए मुझे। 10 करोड़ परिवारों को, 10 करोड़ परिवार नॉट व्यक्ति, यानी कि लगभग 50 करोड़, पाँच परि-, पाँच सदस्य एक परिवार में माने, 50 करोड़ लोगों को फ्री में हेल्थ दिया जा रहा है। 88 करोड़ लोगों को भोजन मुहैया करवाया जा रहा है 2 टाइम का, 5 किलो चना, 5 किलो गेहूं, चावल, इस तरह की चीज़ें। तो इतनी ज़्यादा अगर गरीबी कम है तो भोजन प्रोवाइड कराने के लिए आपको खर्चा नहीं करना पड़ता, लोग खुद से कंजम्पशन कर लेते। तो इनकी बातों को ज़रा देखिए ध्यान से क्या बोला है इन्होंने, बड़ा ही अच्छा सा शब्द यूज किया है, ध्यानपूर्वक देखिए, क्रिटिसिज्म भी कर लिया हम लोगों ने। अब देखिए क्या क्या बोला गया है कि inequality between rural and urban India decline.
इनइक्वालिटी जो रूरल और अर्बन में था, मतलब कि ग्रामीण और शहरी भागों में जो असमानता है वो भारत में लगातार कम हो रही है। इन्होंने एक शब्द यूज किया गिनी कोफिशिएंट। गिनी कोफिशिएंट किसके लिए यूज किया जाता है? अब ये क्या होता है याद कीजिए, एक छोटा सा टर्मिनोलॉजी ध्यानपूर्वक सुनिएगा, आपको समझ में आएगा, कुछ नहीं है बेकार की चीज़, छोटे छोटे टर्मिनोलॉजी हैं। आपको पता होगा लॉरेंज वक्र, लॉरेंज कर्व पढ़ा होगा, जिसमें क्या होता है, आय की असमानता को मापते हैं। ये आइडियल कंडीशन बताया गया लॉरेंज के अनुसार से। ये क्या है, तो ये आइडियल कंडीशन है जिसमें संपूर्ण समानता देखी जा रही है। संपूर्ण समानता, जितना धन उतने लोगों में बंटवारा, जितना धन उतने लोगों में बंटवारा, जितना धन उतने लोगों में बंटवारा। अब इसी में क्या होता है कि जैसे आइडियल कंडीशन से कर्व जितना ज़्यादा दूर बनेगा उतना ज़्यादा उस जगह पर असमानता है। ये किसने कहा था? लॉरेंज महोदय ने कहा था। लॉरेंज वक्र के माध्यम से किसी भी देश के इनइक्वालिटी को समझाने की कोशिश की थी उन्होंने। अब इसका गणितीय मान कैसे निकालेंगे, इसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन कितना करेंगे, कैसे करेंगे, तो उसके लिए किसने बताया, तो बताया वो गिनी कोफिशिएंट के माध्यम से हम लोग लॉरेंज वक्र का गणितीय मान निकालकर असमानता को माप सकते हैं, जिसमें हम इसका एरिया निकालकर असमानता को असमानता को गणितीय रूप से निकालते हैं। इतना बस ध्यान में रखिएगा कि लॉरेंज वक्र का गणितीय अगर हमें मान निकालना पड़ेगा असमानता के लिए तो वो किसके माध्यम से निकालते हैं, तो गिनी कोफिशिएंट के माध्यम से निकालते हैं। इन्होंने बोला है गिनी कोफिशिएंट जो है वो कम हो रहा है देश में। उसके बाद से देखिए क्या है, इन्होंने लिखा है कि share of food spending down sharply, retail inflation may be over started. Food का जो शेयर है लोगों के खर्च में वो धीरे धीरे कम हो रहा है। बाकी चीज़ों पर खर्चे हो रहे हैं लेकिन फूड में शेयर कम, खर्च कम हो रहा है। क्यों? क्योंकि महंगाई है जो वो ज़्यादा हो गई है। Rural economy is not weak, growth is broad based, not limited to few. इन्होंने बोला है कि जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है, ध्यानपूर्वक सुनते चलिएगा, जो ग्रामीण इकोनॉमी है, ग्रामीण इकोनॉमी है वो कोई वीक नहीं है, कमज़ोर नहीं है, ग्रो कर रहा है वो बहुत तेज़ी से। या कोई ऐसा भी नहीं कि पर्टिकुलरली किसी का भी ग्रो कर रहा हो, समानता के साथ में ग्रो कर रहा है, यानी कि इनइक्वालिटी कम हो रही है ग्रामीण एरिया में, ऐसा कहना है एक्सपर्ट व्यूज़ में। Okay, expected and impact on GDP growth calculation for the economy. इन्होंने बोला है कि जो हम असमानता को कम होते देख रहे हैं रूरल और शहरी इकोनॉमी में, शहरी लोगों के जीवन में, शहरी लोगों के कंजम्पशन में, खर्च में और ग्रामीण लोगों के खर्च में, गरीबी में, इसका कहीं ना कहीं हमारे इकोनॉमी पर इम्पैक्ट दिखेगा और इकोनॉमिक ग्रोथ में ये चीज़ योगदान देने वाला है।
पूरा किस्सा आपको समझ में आ गया, लॉरेंज वक्र समझ में आया आपको, गिनी कोफिशिएंट समझ में आया। क्या ये सबसे अच्छा डेटा माना जा सकता है गरीबी के लिए? नहीं, ऐसा नहीं माना जा सकता है, क्योंकि गरीबी केवल फूड पर निर्भर नहीं करता है। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स सबसे बेस्ट तरीका होता है गरीबी को नापने का, जिसमें हम बहुत सारी चीज़ों को नापते हैं कि केवल पेट भरने से नहीं हो, एजुकेशन और हेल्थ तक उनकी पहुंच है कि नहीं है, इन सभी चीज़ों को हम लोग मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में मापते हैं। ये जो हाउस होल्ड कंजम्पशन है, इसमें हम किसके आधार पर नापते हैं कि भाई कोई आदमी कितना खर्च कर रहा है, उसके आधार पर हम गरीबी नापते हैं। क्या गरीबी कम हुई है भारत में? निसंदेह कम हुई है। जब नीति आयोग बोल रहा है कि 20 करोड़ लोग हमने निकाला है तो वो तो हम बिल्कुल मान सकते हैं, लेकिन ये बोलना कि केवल 5% लोग ही बीपीएल के नीचे हैं, ये कहीं से भी सूटेबल नहीं बैठता है। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। नीति आयोग के चीफ जी ने बोला है, नीति आयोग ने इस चीज़ को नहीं बोला है अभी। ठीक है, उनकी बात को मान लेते हैं। हाउस होल्ड के कंजम्पशन के बेस पर इन्होंने बोला है कि भारत में 5% से कम लोग बीपीएल में रहते हैं, below poverty line. Below poverty line से नीचे रहने का मतलब है सबसे अत्यंत गरीब लोग। ये चीज़ क्लियर हो गया। आगे बढ़ें हम लोग। ये जो रिपोर्ट है, एच क्या नाम है इसका, एच सी ई एस, इस पर डिटेल आर्टिकल आने दीजिए, उसके बाद हम लोग इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, छोड़ेंगे नहीं इसको। अभी ये चलता रहेगा क्योंकि ये रिपोर्ट बहुत ही बृहद रिपोर्ट होता है, बड़ा ही प्रमाणिक माना जाता है। इसको तो हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे ही आने वाले कुछ दिनों में, लेकिन अभी जो चीज़ निकल कर सामने आ रही है उसको आप समझ लीजिएगा। अगला न्यूज़ देखिए क्या है कि उत्तराखंड जो गवर्नमेंट है वो प्रोटेस्ट में, प्रोटेस्ट के दौरान अगर कोई प्रॉपर्टी डैमेज होता है तो उसको लेकर एक्ट लाने जा रही है। क्या प्रोटेस्ट के दौरान प्रॉपर्टी डैमेज को लेकर कोई के एक्ट होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। भारत में शांतिपूर्वक जो आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं, आ, कहीं पर भी कोई हिंसक प्रोटेस्ट करना कहीं पर भी अलाउ नहीं होना चाहिए। लोकतांत्रिक ढांचे को कमज़ोर करता है हिंसक प्रोटेस्ट। अगर उस तरह की चीज़ें होती है तो उत्तराखंड गवर्नमेंट ने बोला है कि हम क्या करेंगे, पैसा वसूलेंगे या जो भी जुर्माना लगाएंगे। अभी एक्ट पारित नहीं हुआ, हो जाएगा। यूपी ने इस तरह का पहले ही एक्ट बनाया था। चलते हैं आज के आर्टिकल डिस्कशन पर। आर्टिकल देखिए क्या है आपके लिए। आर्टिकल से पहले एक और न्यूज़ सुन लीजिए ज़रा। संदेश खाली आजकल आपने सुना होगा, हर दिन ही न्यूज़ में रहता है। यहाँ पर बड़ा ही जघन्य सा अपराध हुआ है। संदेश खाली कहाँ है? तो सुंदरबन इलाका। सुंदरबन इलाका कहाँ पर? तो पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल, यहाँ पर एक नदी है जिसका नाम कालिंदी, कालिंदी रिवर, कालिंदी रिवर है सुंदरबन के इलाकों में। उस कालिंदी रिवर के बीच में एक छोटा सा द्वीप जैसा है, कौन सा? संदेश खाली। संदेश खाली है और ये द्वीप है, यहाँ पर जाने के लिए एकमात्र साधन है वो है नाव। ठीक है, यहाँ पर ट्राइबल लोग रहते हैं, बहुत ही गरीब लोग रहते हैं। यहाँ पर आरोप लगाया गया कि जो रूलिंग पार्टी है वहाँ की, कौन सी है? तो टीएमसी, तृणमूल कांग्रेस, उसके कुछ नेताओं ने वहाँ की महिलाओं के साथ, बहुत सारी महिलाएं इसका शिकार हैं, उनके साथ यौन उत्पीड़न किया है।
ठीक है, किसने? नेताओं ने किया है, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। लीडर्स ने तृणमूल कांग्रेस का ऐसा आरोप लगाया गया दो तीन लीडर्स पर कि उन्होंने इस तरह के कृत्य किए हैं, जिसको लेकर वहाँ की महिलाओं ने प्रदर्शन किया। उसके पश्चात वहाँ पर राजनीति अपने पीक पर है, आपने सुना ही होगा। हर रोज़ कोई ना कोई लीडर वहाँ पर विजिट करते हैं और मांग कर रहे हैं कि भाई उनको सज़ा दी जाए। तो ये मामला है संदेश खाली का। कहाँ पर है? तो सुंदरबन के इलाकों में। सुंदरबन आपको पता ही है कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल है। दुनिया के सबसे बड़ा डेल्टा फॉरेस्ट में से एक है वो सुंदरबन। और वहाँ पर गंगा, ब्रह्मपुत्र जो वहाँ से बह के आती है, बांग्लादेश से बह के आती है, जमुना नाम से, उन दोनों का डेल्टा इलाका है। और सुंदरबन अपने टाइगर के लिए भी जाना जाता है। उसके बाद मैंग्रोव फॉरेस्ट और सुंदर सुंदरी वृक्ष जो होते हैं मैंग्रोव के, इसके लिए जाना जाता है। तो इसको ध्यान में रखिएगा आप लोग। अगले आर्टिकल पर चलते हैं, आर्टिकल को डिस्कस करते हैं। देखिए आर्टिकल क्या है। आर्टिकल है कि ये 22 तारीख को द हिंदू में प्रकाशित हुआ था। इसमें है भाई कि संधारणीयता के साथ आवास विस्तार का संतुलन कर रहा है कौन सा चीज़, प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना या प्रधानमंत्री आवास योजना जो है ये सस्टेनेबल और डेवलपमेंट, इन दोनों को लेकर काम कर रहा है कि लोगों को घर तो मिल ही रहा है, साथ साथ में ये जो प्रोजेक्ट है ये कहीं ना कहीं धारणीय संधारणीयता को बढ़ावा दे रहा है। न केवल एक घर है बल्कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को पूरा करने में अहम भूमिका निभा रहा है। इसी पर एक डिटेल में आर्टिकल आया था जिसमें ये बताया गया था कि भाई ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन हो या फिर आ, आ, पर्यावरण के हिसाब से बनाए गए घर का अगर हम लोग देखें तो उन दोनों पर ही पैमाने पर सही बैठ रहा है कौन सा, तो प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना। इसको हम लोग डिटेल में आज समझेंगे कि क्या है ये, इस योजना को भी समझेंगे और क्यों इसको इको फ्रेंडली माना जा रहा है और अच्छा योजना माना जा रहा है, इसको भी जरा हम लोग समझ लेंगे। इसको शुरू करने से पहले एक चीज़ और मैं बता दूं, कैग ने प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के ऊपर में रेड फ्लैग दिखाया है। मध्य प्रदेश में बहुत सारे ऐसे लोग जो इसके लिए एलिजिबल नहीं थे, उनको हाउस आवंटित किया गया है, उनको पैसे आवंटित किए गए हैं। ऐसा कैग ने बोला है कि मध्य प्रदेश में ये योजना 100% सही तरीके से नहीं चल रही है, इसमें धांधली देखी जा रही है। कहाँ पर? एमपी राज्य में। किसने फ्लैग दिखाया है? तो कैग ने दिखाया है कि ये चीज़ सब कुछ सही नहीं चल रहा है मध्य प्रदेश राज्य में। लेकिन ये राज्य में इम्प्लीमेंटेशन में खामी है, न कि योजना में खामी है। इस योजना को ज़रा ध्यान से समझते हैं। अंतरिम बजट 2024 में वित्त मंत्रालय ने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत अगले पाँच वर्षों में दो करोड़ अतिरिक्त आवासों के निर्माण और मध्यम वर्ग के लिए एक नई आवास योजना की शुरुआत की घोषणा की। आपको पता ही होगा कि 2024 के बजट में मध्यम वर्ग के एक नए आवास और साथ ही आवास योजना मध्यम वर्ग के लिए, अभी तक ये सारे के सारे आवास योजना गरीब वर्ग के लिए था, पहली बार मिडिल क्लास के लिए आवास योजना लाया जा रहा है। ठीक है, उसके साथ साथ प्रधानमंत्री आवास ग्रामीण आवास योजना जो है इसके लिए भी पैसा एलोकेट किया किसने, केंद्र सरकार ने। यह सभी के लिए आवास हाउसिंग फॉर ऑल महत्वाकांक्षी पहल के लक्ष्यों को साकार करने की दिशा में एक सराहनीय कदम है और पीएमएवाई की सफलता से प्रेरित है, जिसने वर्ष 2015 से अब तक लगभग 3 करोड़ ग्रामीण और 80 लाख शहरी सस्ते आवास के निर्माण को सुगम बनाया है। 80 लाख शहरी इलाकों में और 3 करोड़ ग्रामीण इलाकों में सस्ते आवास के लिए इस प्रोजेक्ट ने अभी तक सफलता पा ली है। 3 करोड़ आवास कम नहीं होता। अगला देखिए क्या लिखा है कि यह घोषणा हमें आवास क्षेत्र के तेजी से विस्तार के परिणामस्वरूप जीवन की गुणवत्ता, पर्यावरणीय चिंताओं के साथ संभावित समझौते, ट्रेड ऑफ के बारे में गंभीरता सोचने के प्रेरित करती है। यह किफ़ायती या सस्ते आवास के मामले में स्पष्ट है, जहां बड़े पैमाने के उत्पादन बल दिया गया है। थर्मल कंफर्ट, निम्न कार्बन अवशोषण के कार्यान्वयन जैसे कारकों की तुलना में गति, लागत, निर्माण सुगमता को प्राथमिकता दी गई है। किसमें? प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत में। ओके, अगला देखिए क्या है, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। अब हम इस योजना को थोड़ा सा अच्छे समझेंगे कि ये योजना है क्या। शुभारंभ 2022 तक सभी के लिए आवास के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए पूर्ववर्ती ग्रामीण आवास योजना, इंदिरा आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के रूप में पुनर्गठित किया गया और 1 अप्रैल 2016 से इसको शुरू किया गया है। आपको पता ही होगा कि पहले इंदिरा आवास योजना चल रहा था, जिसके स्थान पर इसको लाया गया है। ओके, संलग्न मंत्रालय कौन सा है? तो ग्रामीण में ग्रामीण विकास मंत्रालय है। मार्च 2022 के अंत तक उन सभी ग्रामीण परिवारों को बुनियादी सुविधाओं के साथ एक पक्का घर उपलब्ध करवाना था। मार्च 2022 तक का लक्ष्य रखा गया था, अभी 2024 में हम लोग हैं। पूर्ण अनुदान के रूप में सहायता प्रदान कर आवास इकाइयों के निर्माण और मौजूदा अनुपयोगी कच्चे घरों के उन्नयन में बीपीएल में रह रहे ग्रामीण लोगों की मदद करना, बीपीएल परिवारों को मदद करना था, गरीब लोगों को घर मुहैया करवाना था। लाभार्थी एससी एसटी लाभान्वित संभावित लोग, मुक्त कराए गए बंधुआ मजदूर कोई भी हो सकते हैं, रक्षाकर्मी भी हो सकते हैं जो शहीद हो गए, पूर्व सैनिक या अर्ध सैनिक बलों के सेवानिवृत्त सदस्य, दिव्यांगजन, अल्पसंख्यक वर्ग, बहुत सारे वर्ग इसमें शामिल हैं। लाभार्थी में कमजोर तबका जो भी है समाज का, उन सभी को शामिल किया गया है। तो अब कोई सैनिक शहीद हो गया तो उसके परिवार को भी दिया जाएगा। और क्या है यहाँ पर, पूर्व सैनिक या अर्धसैनिक बलों के सेवानिवृत्त जो सदस्य हैं उनको भी अगर घर नहीं मिल पाया अभी तक तो उनके लिए भी इसमें घर का जुगाड़ किया गया है। ये चीज़ क्लियर रहेगा आपको। लाभार्थी, लाभार्थी से पूछे जाते गुरु, लाभार्थी का चयन 3 चरणों के सत्यापन के पश्चात सामाजिक आर्थिक जनगणना 2011, ग्राम सभा व जियो टैगिंग के माध्यम से लाभार्थियों का चयन किया जाता है। लागत साझेदारी 60-40 है सामान्य राज्यों में और 90-10 का है विशेष राज्यों में। 90 रुपया केंद्र सरकार, 10 रुपया राज्य सरकार। विशेष राज्य जो हिमालयन क्षेत्र वाले राज्य हैं, जो बाउंड्री वाले राज्य हैं, उन सभी की बातें हो रही है और बाउंड्री पर सभी राज्य विशेष राज्य में नहीं है। और 60-40 सामान्य राज्य जैसे बिहार, एमपी, यूपी इनके लिए है। ओके, अब शहरी योजना क्या है? शहरी जून 2015 को शुरू हुआ। 2022 तक शहरी सभी क्षेत्रों में सभी के लिए आवास उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया था। आवास और शहरी कार्य मंत्रालय इसका आ, मतलब मंत्रालय है। पात्र शहरी गरीब के लिए पक्का घर सुनिश्चित कर झुग्गी निवासियों सहित शहरी गरीब के बीच में शहरी आवास की कमी को दूर किया जाना था।
यह मिशन संपूर्ण शहरी क्षेत्र को दायरे में लेता है, जिसमें संबंधित कस्बे, अधिसूचित योजना क्षेत्र, विकास प्राधिकरण, विशेष क्षेत्र प्राधिकरण, औद्योगिक विकास प्राधिकरण, राज्य विधान के तहत कोई भी इलाका है वहाँ पर अगर गरीब वर्ग रह रहा है तो उसको हम क्या करेंगे, सस्ता में घर बनाकर हम लोग दे देंगे। यह मिशन महिला सदस्यों के नाम पर संयुक्त नाम पर घरों का स्वामित्व प्रदान कर महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देता है। इस तरह के पॉइंट आपके पीटी में स्टेटमेंट बनाकर पूछे जा सकते हैं। इस तरह के जो योजनाएं केंद्र सरकार ला रही है आजकल, चाहे वो आपने गरीब कल्याण योजना ही सुना होगा, जिसमें घर में फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत उसमें घर में जो राशन दिया जाता है तो महिलाओं के नाम पर होता है। उसी प्रकार से आवास का आवंटन महिलाओं के नाम पर किया जाता है, जिससे महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा मिले। ओके, चार कार्य क्षेत्रों में विभाजित किया गया इसको। निजी भागीदारों के माध्यम संसाधन के रूप में भूमि का उपयोग कर मौजूदा झुग्गीवासियों का स्व स्थान पुनर्वास, जहां पर रह रहे हैं वहीं पर पुनर्वास। क्रेडिट लिंक सब्सिडी भी है, भागीदारी में किफ़ायती आवास, लाभार्थी के नेतृत्व में व्यक्तिगत आवास का निर्माण और संवर्धन करना, ये भी इसी का पहल है। शहरी की बात हो रही है। ओके, अब देखिए इसमें क्या क्या है। अब इसमें बताया गया था इस आर्टिकल में, अब आर्टिकल पर आते हैं डिटेल में कि भाई इसमें कौन कौन सी तकनीकों का उपयोग किया गया है, किस तरीके से भारत सरकार कोशिश करे कि जल्दी से जल्दी आवासों का निर्माण हो। उसके बाद हम इसकी कुछ खामियों को भी देखेंगे कि इसमें क्या खामियां आ रही है, किस प्रकार से ये कुछ चुनौतियां पैदा कर रहे हैं, उसको भी हम लोग देखेंगे। प्रधानमंत्री आवास योजना मिशन के ढांचे के भीतर ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज के एक भाग के रूप में लाइट हाउस प्रोजेक्ट क्रियान्वित हो रहे हैं, जो छः राज्यों में छः साइटों तक विस्तृत हैं। यहाँ विमान टेक्नोलॉजी, मीवान, मीवान टेक्नोलॉजी, इसके बारे में बताऊंगा भी। ये पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में कि हाल ही में चर्चा में मीवान टेक्नोलॉजी किस योजना संबंधित है। के अलावा अन्य आधुनिक प्रौद्योगिकी नवोन्मेषी प्रक्रियाओं का लाभ उठाया जा रहा है ताकि निर्माण समय को कम किया जा सके, वंचितों के लिए अत्यधिक अधिक प्रत्याशी और वहनीय आवास बनाया जा सके। जो भवन निर्माण में समय लग रहा है उसको अगर हम कम कर देंगे तो कहीं ना कहीं कॉस्ट भी कम हो जाता है। इसके लिए भारत सरकार अलग-अलग तकनीकों का उपयोग कर रही है। देखिए क्या है, जीएसटीसी इंडिया का गठन किया गया। आवास और शहरी कार्य मंत्रालय ने एक global housing technology challenge India की संकल्पना की है, जिसका उद्देश्य आवास निर्माण क्षेत्र के लिए दुनिया भर से नए प्रौद्योगिकी के समूह की पहचान करना। ये जीएसटीसी क्या करता है, दुनिया में जो हाउसिंग को लेकर सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है ना, उसकी पहचान करता है कि कम समय में किस प्रकार से घर बनाया जा रहा है दुनिया भर में, और उसी आधार पर भारत में लोगों को घर मुहैया करवाया जाता है। उनका प्रमुखता से उपयोग करना है जो संवहनीय, पर्यावरण अनुकूल और आपदा प्रत्यास्थी हो। मार्च 2019 में जीएसटीसी इंडिया का उद्घाटन करते प्रधानमंत्री ने वर्ष 2019-20 को निर्माण प्रौद्योगिकी वर्ष घोषित किया था। किस वर्ष? तो 2019-20 को। जीएसटीसी इंडिया क्या है? इसका एकमात्र लक्ष्य है दुनिया भर से घर बनाने को लेकर जो नए नए तकनीकें हैं उसको भारत में लाना, उसको इम्प्लीमेंट करना प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत में। ओके, छह स्थलों पर लाइट हाउस परियोजनाएं स्थापित की जा रही हैं। देश भर में छह स्थल इंदौर एमपी, राजकोट गुजरात, चेन्नई तमिलनाडु, रांची झारखंड, अगरतला त्रिपुरा, लखनऊ उत्तर प्रदेश में भौतिक एवं सामाजिक अवसंरचना से संपन्न लगभग एक हज़ार आवासों में वाले छह एलएचपी का निर्माण किया जा रहा है अलग अलग जगहों पर। छः शहर हैं भारत में जहां पर लाइट हाउस प्रोजेक्ट को कार्यान्वित किया जा रहा है। एलएचपी पारंपरिक ईंट एवं मोर्टार निर्माण की तुलना में त्वरित गति से तैयार बड़े पैमाने का आवास का प्रदर्शन और वितरण करेगा। ये अधिक किफ़ायती, संवहनीय, उच्च गुणवत्ता और स्थायित्व से युक्त होगा। ये एल एच पीज क्या करते हैं तो जो पारंपरिक ढांचा है ईंट और मोर्टार निर्माण की तुलना में त्वरित गति से घर को बनाते हैं ताकि उनको क्या किया जा सके, जल्दी से जल्दी उसके निर्माण कार्य को पूरा किया जा सके। साथ ही साथ में किफ़ायती और संवहनीय भी होते हैं। संवहनीय का तात्पर्य होता है भाई कि सस्टेनेबल भी होते हैं वो घर। ओके, अगला देखिए क्या है कि विमान निर्माण प्रौद्योगिकी क्या है। इसके साथ ही मिवान जैसे वैकल्पिक निर्माण प्रौद्योगिकी का उपयोग करने के प्रयास चल रहे हैं। यह प्रौद्योगिकी विभिन्न भवन तत्वों को ढालने बनाने के लिए उन्नत एल्यूमिनियम फॉर्मवर्क का उपयोग करती है, जो पुनर्चक्रण योग्य पुनः प्रयोज्य होते हैं, रिसाइकेबल और रीयूजेबल होते हैं। उनको रिसाइकल भी किया जा सकता है और रीयूज भी किया जा सकता है। मिवान टेक्नोलॉजी के तहत में हम इस तरह की चीज़ों को उपयोग करते हैं जिससे घर बनाने के बाद कुछ ऐसी परिस्थिति बनती है तो हम उसको फिर से रिसाइकल भी कर सकते हैं, रीयूज भी कर सकते हैं। जो ढांचा होता है उसमें हम एल्यूमिनियम को जगह देते हैं, एल्यूमिनियम फ्रेमवर्क का डिजाइन करके बनाया जाता है। ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। इतना डीप में कोई करंट नहीं पड़ता है, पढ़ लीजिए ढंग से। यह दृष्टिकोण गति और गुणवत्ता के मामले में पारंपरिक निर्माण विधियों से व्यापक रूप से बेहतर है। निर्माण चरण में अपव्यय या वेस्टेज की कमी कारण अपेक्षाकृत कम पर्यावरणीय प्रभाव रखता है। विमान जो क्या है, तो ये घर बनाने की एक नई तकनीक है जिसके पश्चात पर्यावरण को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचता है। बस इतना भी ध्यान रखेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। इंसुलेटर कंक्रीट फ्रेमवर्क एक लाया गया है। इंसुलेटर कंक्रीट फ्रेमवर्क है दृष्टिकोण के साथ भवन निर्माता भवन के दीवारों के आधार के रूप में दोहरे दीवार वाले पॉलीस्टीरीन पैनल का उपयोग करते हैं। एक सुदृढ़ टिकाऊ संरचना सुनिश्चित करने के लिए खाली पैनल को construction grade ready mix concrete से भरा जाता है। एयर टाइट सिस्टम गर्मी और ध्वनि दोनों के लिए उत्कृष्ट इंसुलेशन प्रदान करते हैं। जो हवा होती है, आपको पता ही होगा, अगर एक ईंट होता है जो स्कूलों आजकल जो बिहार में स्कूल बनाया जाए उसमें उपयोग किया जाता है, जिस ईंट में बीच में जगह खाली रहता है, उस ईंट का उपयोग करने से क्या होता है, बीच में हवा बन जाती है। तो हवा क्या है, तो ये तापमान को कहीं भी बाहर नहीं आने जाती है और एक थर्मल प्रूफिंग के तौर पर काम करती है। उस घर का तापमान बड़ा ही सुंदर रहता है अगर उसमें इस तरह की ईंटों का उपयोग किया जाता है। या जो नए अगर आप इंजीनियर से मिलकर घर बनवाएंगे तो दीवार में वो बीच में स्पेस छोड़ते हैं। इस स्पेस में जब हवा भर जाती है तो घर क्या होगा, एक तापमान के इंसुलेटर के तौर पर काम करता है, जिससे तापमान घर का एक निश्चित बना हुआ रहता है, न कम न ज़्यादा, जिसमें रहना आसान होता है, थोड़ा सा सुगम होता है। ओके, तो इसका भी उपयोग किया जा रहा है किसमें, तो इस तरह के घरों के निर्माण में नई नई तकनीकें हैं ये। इसी तरह के एक और तकनीक है जिसका नाम है हाइब्रिड कंक्रीट कंक्रीट कंस्ट्रक्शन।
जिसमें हम कंस्ट्रक्शन में हाइब्रिड कंक्रीट कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हैं। अब इसमें कुछ चुनौतियां भी देखी जा रही है, उसको डिस्कस कर ले। प्रधानमंत्री आवास योजना जो है उससे जुड़े हुए कुछ चुनौतियां देखी जा रही हैं, उन चुनौतियों को देख लीजिए, उसके बाद हम लोग एंड कर लेंगे इसको। पहला है कि भाई तापीय संकट के मुद्दे हैं। उपयुक्त इंसुलेशन के बिना सीमेंट और इस्पात का उपयोग धड़ल्ले से किया जा रहा है। कहने को तो इतनी सारी टेक्नोलॉजी है लेकिन उसका सही से उपयोग नहीं हो रहा है। इसके कारण से क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं तापीय संकट बनता ही है, थर्मल डिस्ट्रेस का पैदा होता है। ग्रीन हाउस गैसों में उत्सर्जन, जब हम कम खर्चा करके बिजली के उत्पाद खरीदते हैं तो उससे क्या होता है, जैसे देखिए अपर्याप्त इंसुलेशन कारण भवन में रहने वाले लोग एयर कंडीशनर जैसे शीतलन उपकरण के उपयोग के लिए विवश होते हैं और उसके पश्चात क्या होता है, ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन होता है। जिसने भी ये चुनौती लिखी है उसको ये समझ में नहीं आया कि जो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर ले रहे हैं वो एयर कंडीशन कहाँ से लगाएंगे। समझिएगा इस चीज़ को क्या बोला जा रहा है कि अगर सस्ते बिजली के उत्पाद आप खरीदते हैं तो उससे बिजली का खपत ज़्यादा होता है, ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन होता है, बिजली खपत में वृद्धि होती है। आवास परियोजना में बाधा डालने वाले स्थानीय कारक भी होते हैं, कहीं पर ज़मीन नहीं मिल पाता है, कहीं पर फंडिंग सही से नहीं हो पाती है। फंडिंग होता है तो जिन लोगों के लिए आवास योजना दिया जा रहा है उनको पता ही नहीं होता है कि उनके लिए आवास योजना है भी या नहीं है, सही से फंडिंग नहीं हो पाती है, घोटाले तक देखे जाते हैं। तो कुछ चुनौतियाँ भी हैं जिसको ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा और भी कुछ चुनौती हो सकती है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। अगले टॉपिक पर चलते हैं, अगले न्यूज़ को देखते हैं। अगली न्यूज़ देखिए क्या है कि आई जी एन सी ए, अब ये क्या बोला है भाई, इसका नाम है, फुल फॉर्म क्या है, Indira Gandhi National Centre for the Arts, यही इसका नाम है आई जी एन सी ए। भारत में लैंग्वेज को लेकर एटलस तैयार किया जाएगा अब इसके द्वारा, इसके द्वारा आई जी एन सी ए के द्वारा लैंग्वेज एटलस तैयार किया जाएगा। क्या बोल रहा हूँ मैं बार बार, लैंग्वेज एटलस तैयार किया जाएगा। अब कुछ फैक्ट्स दिए हैं इन्होंने। देखिए आई जी एन सी ए जो है ये क्या है, तो एक ऑटोनोमस बॉडी है, किसके, किस मंत्रालय के तहत में, तो संस्कृति मंत्रालय के तहत में। संस्कृति मंत्रालय के तहत में आई जी एन सी ए एक ऑटोनोमस संस्था है जिसका काम भारत में कला और संस्कृति को प्रमोट करना है। इतना क्लियर हो गया होगा। कला संस्कृति का तात्पर्य होता है कि भारत के कल्चरल सांस्कृतिक धरोहर हो, चाहे वो भाषा हो, नृत्य, गीत, संगीत, पेंटिंग, वस्त्र बनाने की कला हो, भोजन पाक की कला हो, इन सभी को प्रमोट करने का काम आई जी एन सी ए के द्वारा किया जाता है। किस मंत्रालय के तहत में बंधुओं, तो सांस्कृतिक मंत्रालय के तहत में, कल्चरल मिनिस्ट्री के तहत में। अब इसने इसको बोला गया है कि भाई आप भारत में क्या करो, तो लैंग्वेज को लेकर एटलस तैयार करो। एटलस क्या होता है भाई, एटलस आपने देखा होगा, जो एटलस आता है ऑक्सफोर्ड वगैरह का ही पढ़ना भाई, किसी लोकल टीचर का एटलस मत पढ़ना, वो सब कॉपी पेस्ट होता है। जो मैं कह रहा हूँ उसको ध्यान में रखिएगा। ऑक्सफोर्ड के लेटेस्ट एटलस को हमेशा फॉलो कीजिएगा, पिछले एक साल, डेढ़ साल, दो साल पुराना हो तो भी चल जाएगा, उसी को फॉलो। उसी प्रकार से भाषा का एटलस तैयार किया जाए। एटलस में क्या होता है, डिटेलिंग होती है, मैप वगैरह होता है, हर एरिया का होता है, कहाँ पर क्या अपडेट हुआ है, कोई नया चीज़ बना है, कोई चीज़ हटाया गया है, इन सभी चीज़ों की जानकारी होती है। उसी प्रकार से लैंग्वेज एटलस होगा। आपको पता ही है कि भारत में कितने लैंग्वेज बोले जाते हैं, बहुत सारे, कई सारे इतने लैंग्वेज। एक कुछ दिन पहले ही मैंने एक आपको माध्यमिक लैंग्वेज के बारे में बताया था जिसको दो लोग बोलते हैं केवल। अब ये भी भाषा है भाई, भारत में है, ठीक है। तो भारत में बहुत सारी भाषाएं हैं। तो भारत का जो संस्कृति मंत्रालय है इसका एक काम बनता है कि भाषाओं को एक एटलस अच्छे से तैयार किया जाए, कौन कौन सी भाषा किस इलाके में बोली जाती है, किस तरह की भाषाएं भारत में अभी खतरे में हैं, किस तरह की भाषाएं जो हैं वो ग्रो कर रही हैं, किस तरह की कमज़ोर हो रही हैं, इन सभी की जानकारी उसमें इकट्ठा किया जाएगा। भारत में पता ही आपको 22 लैंग्वेज ऑफिशियल हैं। आठवें शेड्यूल में, आठवीं अनुसूची में उनको शामिल किया गया है। और एक चीज़ बोला गया था कि जो 22 लैंग्वेज भारत में शामिल किए गए आठवीं अनुसूची में, 97% जो भारतीय हैं वो इसी 22 भाषाओं में से एक को मतलब बोलते हैं, ठीक है। जैसे मैथिली, बिहार का एक ही मात्र भाषा शामिल है वो मैथिली है। भोजपुरी को नहीं शामिल किया गया, करना चाहिए उसको, निसंदेह करना चाहिए। मैथिली, डोंगरी और संथाली, इन तीनों को शामिल किया गया था लास्ट टाइम आठवीं अनुसूची में, और ये तीनों देवनागरी लिपि के साथ शामिल हैं। लिपि और भाषा में अंतर होता है, जैसे देवनागरी लिपि है, देवनागरी लिपि है और भाषा है हिंदी, भाषा है मैथिली, भाषा कोई और हो सकती है। भोजपुरी भी भाषा देवनागरी लिपि में ही सामान्य तौर पर लिखी जाती है। ये चीज़ क्लियर हो गया होगा आपको। आगे देखिए क्या है कि दो हज़ार, 2011 में सेंसस में, 2011 सेंसस में 99 नॉन शेड्यूल लैंग्वेज को पहचाना गया, ऐसे लैंग्वेज जो शेड्यूल में शामिल नहीं है। क्लियर हो रहा है, धीरे धीरे समझिएगा। निन्यानवे ऐसे भाषाओं को शामिल देखा गया 2011 के सेंसस में जिसमें क्या है, जो भाषाएं शेड्यूल में शामिल नहीं है, ऑफिशियल में शामिल नहीं है। अब इसको बोलने वाले लोगों की संख्या भी कोई कम नहीं है बंधुओं, 37.8 मिलियन लोग हैं जिन्होंने इस 99 भाषाओं को अपने मदर टंग के रूप में जाना। जैसे मदर टंग क्या होता है सामान्य तौर पर, जैसे मेरा मदर टंग है मैथिली, मैथिली मेरी भाषा है, मातृभाषा है, और मैं हिंदी बोल लेता हूँ, है ना, इंग्लिश से भी फैमिलियर हूँ। हाँ, बोलना मुश्किल है, लेकिन मैं क्या बता रहा हूँ, मदर टंग होता है जिसमें आप बचपन से पहली बार आप बोलना सीखते हैं, मदर टंग होता है वो। मैथिली मेरी मदर टंग, आपकी भोजपुरी हो सकती है, किसी का हिंदी ही हो सकता है। वैसे हिंदी किसी का मदर टंग जनरली होता नहीं है भारत में, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, है ना। जैसे उत्तर प्रदेश में आएंगे तो हो सकता है कि भाई अवधी भाषा हो, है ना। पश्चिमी यूपी में आएंगे तो वहाँ की अलग भाषा है, राजस्थान में राजस्थानी हो सकती है, गुजरात में गुजराती हो सकती है। हाँ, लोग बोलते सामान्य तौर पर हिंदी जरूर है, लेकिन मातृभाषा नहीं है हिंदी। तो 99 जो भाषा मिले उसको 37.8% लोगों ने बोला, 8 मिलियन लोगों ने बोला कि ये मातृभाषा है उनकी। ये चीज़ क्लियर है। आगे देखिए कि आगे एक और चीज़ बोला गया था सेंसस में कि 1.2 मिलियन लोग, लगभग 12 लाख लोग जो हैं, इनकी भाषा को हमने रिकॉग्नाइज ही नहीं किया है।
हमने उनको मान्यता ही नहीं दिया है। क्यों नहीं दिया है मान्यता? क्योंकि हमने उन्नीस सौ इकहत्तर में हमने डिसीजन किया था कि दस हज़ार से कम बोलने वाले जो भाषाएं होंगी, जिसको बोलने वाले लोग दस हज़ार से कम होंगे, उसको हम आ, मानेंगे ही नहीं भाषा। इसलिए सेंसस में भी नहीं जोड़ा गया इस तरह की भाषाओं को। ये चीज़ ध्यान में रहेगा आपको। कितना सारा कुछ सीख गए आप इसमें। उसके अलावा जो सेंसस हुआ था उसमें यह भी बोला गया था कि बहुत सारी भाषाएं जो ट्राइबल्स के द्वारा बोली जाती हैं उनको भी हमने रिकॉग्नाइज नहीं किया था सेंसस में। तो बहुत बारह लाख लोग हो गए, ट्राइबल की थोड़ी बहुत भाषा हो गई, इतने सारे लोगों के तो हम भाषा तक को रिकॉग्नाइज नहीं करते, रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं सेंसस में। ऑफिशियल शेड्यूल में शामिल करना तो दूर की बात है, हम उनको सेंसस में शामिल तक नहीं करते, ऑफिशियल शेड्यूल में शामिल नहीं, वो तो बहुत दूर की बात होगी गुरु, सेंसस में भी उनको शामिल नहीं किया गया है। तब आई जी एन सी ए को बोला गया है कि आप डिटेल में सर्वे करके एक भाषा का एटलस तैयार कीजिए और उस भाषा के एटलस में हमें छोटी-छोटी भाषा की जानकारी इकट्ठा करना है और उसको फिर हमें डेटा पे रिकॉर्ड कर रखना है। इसके पहले एक चीज़ और हुआ था, क्या भारत में हमेशा से ऐसा ही होता है? नहीं। इन्होंने बोला है कि उन्नीस सौ इकसठ वाज द मोस्ट, सबसे बढ़िया आज तक का सर्वे रहा है, जिसमें बोला गया है कि even single speaker we are included in the record. उन्नीस सौ इकसठ की जो भाषा सर्वे किया गया था भारत में, उसमें एक अगर आदमी कोई भाषा बोल रहा है तो उसको भी हमने रिकॉर्ड पर रखना था और रखा भी था। और ये अच्छी चीज़ भी होती है। अपने देश की भाषाओं को अगर आप समृद्ध नहीं बनाएंगे, अगर उनको सहेजेंगे नहीं, उनके बारे में जानकारी इकट्ठा नहीं करेंगे, तो कोई दूसरा करेगा क्या, बताइए मुझे। तो उन्नीस सौ इकसठ के डेटा के आधार पर अब फिर से नए सर्वे में हर एक आदमी की भाषा को रिकॉग्नाइज करना चाहिए और उसको सेंसस में लाना चाहिए, शामिल होकर भी करना चाहिए शेड्यूल में। मेरे हिसाब से भोजपुरी को तो निसंदेह शामिल करना चाहिए। शेड्यूल में शामिल होने के पश्चात भाषा पर थोड़ी सी लगाम भी लगती है, आपको पता है क्या ये सेंसर, सेंसर बोर्ड, सेंसरशिप लगेगा थोड़ा सा भोजपुरी पर, और ये ज़रूरी है। भोजपुरी जैसी सुंदर भाषा को उनके खराब गानों ने खराब करके रख दिया, बदनाम हो गई भाषा। भाषा तो बहुत ही प्यारी है, बदनाम हो गई क्यों? सेंसरशिप के भाव के कारण। ये चीज़ आपको मैथिली में नहीं दिखेगा, क्यों? क्योंकि थोड़ी बहुत सेंसरशिप होती है वहाँ पर। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला न्यूज़ देखिए क्या है। एक कुमार साहनी है, और ये कौन थे? तो भारत में सिनेमा मूवमेंट को लेकर और सिनेमा बनाने के डायरेक्टर थे मुख्य रूप से। बड़ा ही पैशनेट और अलग तरीके के डायरेक्टर माना जाता है इनको। इनका डेथ हो गया है, तो बस इनका नाम ध्यान में रखिएगा कि बहुत फेमस रहे हैं अपने ज़माने में और अलग-अलग तरीक़ों को फिल्मों को बनाते थे। बहुत सारी फिल्मों का आपने नाम भी नहीं सुना होगा। आर्ट बेस्ड फिल्म या फिर मैसेज बेस्ड फिल्म बनाते थे। यहाँ पर देखिए कुछ कुछ का नाम लिखा हुआ है, माया दर्पण, तरंग और कस्बा, ये सब फिल्में इन्होंने बनाई हुई है। उसके अलावा बहुत ही प्रतिष्ठित जाने माने डायरेक्टर माने जाते हैं। तो बस इनका नाम ध्यान में रख लीजिएगा आप लोग। कुमार साहनी इनका नाम था, इनका डेथ हो गया। जन्म इनका पाकिस्तान में हुआ था, लेकिन अभी मुंबई में थे ये। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए क्या है। अगला है लोकसभा पोल आने वाला है, जैसा द हिंदू ने बोला है, मैंने नहीं बोला है। लोकसभा पोल आ, आने वाला है उसके पश्चात प्रधान, उससे पहले प्रधानमंत्री अड़तालीस हज़ार एक सौ करोड़ के प्रोजेक्ट का लॉन्च किया है। कहाँ पर? गुजरात में। प्रधानमंत्री जी ने कल समुद्र में डुबकी लगाकर पूजा की है, उसकी फ़ोटो भी मैं दिखाऊंगा और द्वारिका और द्वीप को भी दिखाऊंगा। सुदर्शन, सुदर्शन, सुदर्शन क्या, सुदर्शन ब्रिज बनाया गया है जो किसको किसको जोड़ता है? बेट को द्वारिका से, बेट द्वारिका को ओखला रीजन जो गुजरात में उससे जोड़ता है। मैं दिखाता हूँ आपको सब कुछ, देखिएगा मैप में। और उससे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि जो सुदर्शन ब्रिज है ये भारत का केबल ब्रिज में सबसे लंबा ब्रिज है। केबल ब्रिज आपने अगर देखा होगा, अगर आप कोलकाता गए होंगे तो वहाँ पर ये ब्रिज देखा होगा, बड़ा ही खूबसूरत सा ब्रिज होता है। केबल सस्पेंशन के आधार पर इसको बनाया जाता है। और देखिए ये कितना किलोमीटर लंबा है, कहाँ पर बनाया गया है। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि विकास और विरासत डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत वहाँ पर गए थे, जिसमें लगभग ढाई किलोमीटर, दो दशमलव तीन किलोमीटर लंबा मेन लैंड, जो ओखला मेन लैंड है, अभी मैं दिखाऊंगा मैं आपको गुजरात में, जो गुजरात ऐसे आता है ना, एक मिनट रुकिए मैं मैप बनाता हूँ। तो ये जो रीजन आपको दिख रहा है छोटा सा, ये रीजन यहाँ पर है गुजरात में द्वारिका द्वीप, और यहीं पर है ओखला का मेन रीजन। तो ओखला मेन रीजन को द्वारिका द्वीप से जोड़ने वाला ये एक तैयार किया गया है ब्रिज, जिसका नाम है सुदर्शन ब्रिज। सुदर्शन क्यों? तो भगवान विष्णु का चक्र, और द्वारिका किनका? तो द्वारिका भगवान कृष्ण की सिटी कहा जाता है, सिटी ऑफ लॉर्ड कृष्णा, ठीक है। तो दो दशमलव तीन किलोमीटर लंबा है ये, और इसको बनाया गया है, इसका उद्घाटन भी किया प्रधानमंत्री महोदय ने। भारत का सबसे लंबा केबल स्टे ब्रिज होगा ये, तो इंडिया का सबसे लंबा होगा केबल पर बनाया हुआ बिल ब्रिज। इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। इससे पहले कोलकाता में बनाया गया था और भी कहीं कहीं पर केबल ब्रिज है, लेकिन ढाई किलोमीटर के लगभग में केबल ब्रिज भारत में पहली बार कहाँ पर बनाया? तो गुजरात में बनाया जा रहा है। सुदर्शन ब्रिज उसका नाम है। ओके, ये देखिए मैप है, मैप में दिखाया गया है। ये तो मैप तो गलत है, ये पूरा अपना भारत है भाई, ठीक है। देखिए ये है ओखला मंडल, ओखा मंडल भी इसको कहा जाता है। ओखला, ओखला मैं बार बार बोल रहा हूँ, दिल्ली में ओखला जगह है, ओखा मंडल कहा जाता है उसको, ओखा, ओके, ओखा, ओखला मत बोलना, Okha. North Okhla industrial division Noida, Noida का फुल फॉर्म है गुरु, तो वहीं से ओखला शब्द मेरे मुंह में आ रहा था। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या है। यहाँ पर गुजरात राज्य में, यहाँ पर ओखा मंडल है, यहाँ पर गल्फ ऑफ कच्छ है, जिसको क्या कहा जाता है, कच्छ की खाड़ी है। कच्छ की खाड़ी के बगल में ही यहाँ पर द्वारिका ब्रेक आइलैंड है। उसी आइलैंड को जोड़ने के लिए मेन लैंड से, ओखा मेन लैंड से, ओखला मंडल से जोड़ने के लिए, ओखा मंडल से जोड़ने के लिए इस ब्रिज को बनाया गया, जिसका नाम है सुदर्शन ब्रिज। इतना डिटेल मैं इसलिए बना बता रहा हूँ ना, पिछली बार sixty seventh B P S, sixty nine B P S C में आपसे गोवा के बगल में एक द्वीप चर्चा में था, जहाँ पर एक जहाज़ डूब गई थी, तो उसके बारे में आपसे BPSC पीटी में पूछा गया था।
इसीलिए इतना डिटेल में बता रहा हूँ आपको कि ढाई किलोमीटर लंबा केबल पुल, ढाई नहीं याद रहे तो दो दशमलव तीन किलोमीटर लंबा पुल, केबल पुल कहाँ पर? भारत का सबसे बड़ा, कहाँ पर? तो गुजरात राज्य में, कच्छ की खाड़ी के बगल में, ओखा मेनलैंड से द्वारिका को जोड़ने वाला बनाया गया है। प्रधानमंत्री जी ने कल डुबकी लगाकर द्वारिका, जो समुद्र के नीचे डूबी हुई द्वारिका है, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, समुद्र के नीचे डूबी हुई द्वारिका है, असल में है, वहाँ पर लोग स्कूबा ड्राइविंग करके देखने जाते हैं। जो महाभारत में कहानी का जिक्र है, जहाँ पर द्रौप जो कौन है, गांधारी भगवान कृष्ण को श्राप देती है कि आपका शहर भी डूब जाएगा, तो वाकई डूबी हुई एक द्वारिका है। कहानी है, हिस्ट्री है, आप जानें, लेकिन मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ। वहाँ पर प्रधानमंत्री जी ने स्कूबा ड्राइविंग करके वहाँ पर पूजा पाठ भी की है, उसका फोटो भी आपने देखा होगा। तो ये न्यूज़ हो गया। अगले न्यूज़ पर चलते हैं। अगला न्यूज़ देखिए क्या है कि तेलंगाना राज्य में चालुक्य डेंसिटी डायनेस्टी, चालुक्य डायनेस्टी, चालुक्य आपने सुना होगा, बादामी के चालुक्य और दो और चालुक्य हैं, उसके बारे में मैं बताऊंगा। तो चालुक्यों के एक मंदिर की खोज की गई है मुनिमाक्यम विलेज में। मुनि माणिक्यम विलेज में, मुनि माणिक्यम विलेज में चालुक्यों की एक मंदिर की खोज की गई है। चालुक्य डायनेस्टी जो है ये भारत के किस भाग में है, अगर ध्यानपूर्वक देखेंगे तो ये नॉर्थ का भाग, यहाँ पर नागर शैली होती है। कृष्णा नदी के दक्षिण में चले जाएंगे आप, कावेरी नदी से भी नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पर होती है द्रविड़ शैली। कौन सी शैली? द्रविड़ शैली, जिसके बारे में आपको पढ़ा चुका हूँ, बता चुका हूँ, पूछ चुका हूँ सवाल आर्ट एंड कल्चर में। बीच का ये भाग होता है उड़ीसा से नीचे आप जाएं, महाराष्ट्र से नीचे और सुदूर दक्षिण से ऊपर, ये भाग होता है आपके, इसमें बेसर शैली। बेसर का तात्पर्य होता है खच्चर, घोड़ा और गधे से जो संगम से जो बनता है, जो बच्चे पैदा करने में सफल नहीं होते हैं वो होते हैं खच्चर। बेसर जो है इसको बोला जाता है बेसर शैली। ये है नागर और द्रविड़ का मिक्सचर है बीच में, जिसको बेसर शैली कहा जाता है। बेसर शैली में दावर, नागर और द्रविड़ दोनों के लक्षण देखे जाते हैं, लेकिन बेसर शैली में अद्भुत अद्भुत मंदिरों का निर्माण हुआ है, भव्य मंदिर बनाए गए हैं। अब इसी बेसर शैली के निर्माताओं में किनका नाम है, तो चालुक्यों का नाम आता है। चालुक्य बड़े प्रतापी राजा हुए और इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन देखिए, बादामी से 500 किलोमीटर दूर मादी मणिक्यम विलेज है, वहाँ पर इस मंदिर को खोजा गया है। चालुक्यों की डायनेस्टी से संबंधित है। पाँच सौ तिरपन तिरासी, पाँच सौ तैंतालीस ए डी से लेकर 750 एडी के बीच में चालुक्य जो शासक थे वो यहाँ पर थे। अब चालुक्यों के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए, चालुक्यों के बारे में जानेंगे ही, उससे पहले एक और न्यूज़ देख लीजिए। इसका नाम है, इस त्यौहार का नाम है क्या? इसका नाम है अट्टुल, अट्टुकल, अट्टुकल पोंगल या पोंगला भी बोलते हैं, मलयालम शब्द है इसलिए हो सकता है प्रोनाउंसिएशन कुछ अलग। अट्टुकल पोंगला, इसको महिलाओं का सबरीमाला कहा जाता है। महिलाओं का सबरीमाला, सबरीमाला मंदिर जहाँ पर केवल पुरुषों का जाना था, जब महिलाएं तेरह वर्ष से ज़्यादा की और पैंसठ वर्ष से कम उम्र की महिलाएं वहाँ पर प्रवेश नहीं कर सकती हैं। कहाँ पर? तो सबरीमाला में, ठीक है। उसके दौरान उससे छोटी उम्र की या उससे बड़ी उम्र की महिलाएं जा सकती हैं। अब यहाँ पर ये जो है अट्टुकल पोंगल, इसको महिलाओं का सबरीमाला कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर पुरुष प्रवेश नहीं कर सकती हैं। इसके बारे में अभी बताऊंगा आपको। ये कब मनाया जाता है? तो मलयालम कुंभ महीने में मनाया जाता है। और ये कहाँ से प्रेरणा मिली इसको मनाने का? तो शिल्पाधिकारम, शिल्पा शिल्पधिकारम जिसको कहा जाता है या शिल्पाधिकारम हम लोग हिंदी में बोलते हैं, ये तमिलों का सबसे बड़ा महाकाव्य है। तमिल भाषा या द्रविड़ संस्कृति की सबसे बड़ी महाकाव्य किसको माना जाता है? तो माना जाता है शिल्पाधिकारम को। इसमें क्या है? तो इसमें है पत्नी कोवल, पति है, पति का नाम है कोवलम और पत्नी है कन्नगी। इन दोनों की कहानी है। और एक वेश्या रहती है जिसका नाम है माधवी, उनकी कहानी है जिसमें है कि भाई आ, उसके पति को, कन्नगी के प्रति को सजा दे दी जाती है, मौत की सजा दे दी जाती है, जिसका बदला लेती है कन्नगी और मदुरई पूरे राज्य को जला देती है, मदुरई पूरे राजधानी को जला देती है अपने जस्टिस को लेकर, न्याय को लेकर। राजा जो है वो भी आत्महत्या कर लेता है कि उससे किसी निर्दोष की आ, हत्या हो गई है, ठीक है, जस्टिस के नाम पर। उसके पश्चात कन्नगी बदला लेती है, कन्नगी पूरे शहर को जला देती है अपने ताप में। और उस शहर को जलाने के पश्चात वो कहाँ पर आती है? तो इसी जगह पर आती है जहाँ पर ये तिरुवनंतपुरम में भगवान विष्णु का शहर जिसको कहा जाता है, वहाँ पर ये अट्टुकल पोंगल मनाया जा रहा है। पूरा कहानी आपको पता चल गया। शिल्पाधिकारम के लेखक कौन है आप बताइए मुझे, कमेंट करके बताइएगा शिल्पाधिकारम का लेखक कौन है। बहुत बार मैंने बताया है। मन्नी मेखले इसका अगला हिस्सा है। शिल्पाधिकारम बुक का अगला हिस्सा क्या है? मन्नी मेखले, जिसमें उस वैश्या की और कोवलम की बेटी पैदा होती है जिसकी कहानी है उसमें, जो जैन धर्म को स्वीकार कर लेती है बाद में समाज के तानों से परेशान होकर। आगे बढ़ते हैं अट्टुकल पोंगल के बारे में और चालुक्य डायनेस्टी के बारे में समझते हैं डिटेल। देखिए क्या है अट्टुकल पोंगल, तो त्यौहार केरल के तिरुवनंतपुरम में, तिरुवनंतपुरम जिसको अब त्रिवेंड्रम कह दिया जाता है इंग्लिश में, लेकिन नहीं कहना चाहिए क्योंकि उसका वास्तविक जो नाम है उसका मतलब क्या है, बार बार मैं आपको बताता हूँ, भगवान विष्णु का शहर तिरुवनंतपुरम, इसका मतलब यही है। लेकिन त्रिवेंद्रम का कोई मतलब नहीं होता है। प्रतिवर्ष महिलाओं द्वारा मनाया जाने वाला विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक समागम है। यह एक दस दिवसीय पर्व है जो मलयालम के कुंभ माह में मनाया जाता है। इस त्यौहार का आयोजन अट्टुकल भगवती मंदिर में किया जाता है। अट्टुकल भगवती मंदिर है। इस मंदिर में पुरुषों का प्रवेश जो है वो निषेध है। क्यों? कहानी मैंने सुनाई आपको कन्नगी की, कोवलम की, शिल्पाधिकारम की कहानी मैंने सुनाई है। यह मंदिर देवी भगवती को समर्पित है। इस मंदिर केवल महिलाएं प्रवेश करती हैं, जिस कारण से इसे महिलाओं का सबरीमाला भी कहा जाता है। लेकिन पुरुषों ने कोई प्रोटेस्ट नहीं किया कि हमें इस मंदिर में घुसना है।
सबरीमाला को लेकर प्रोटेस्ट हुआ था और महिला अधिकार के नाम पर उसमें लोगों को प्रोटेस्ट दिया गया था, इजाज़त कि आप जा सकते हो। पुरुष तो नहीं गए इस मंदिर में घुसने के लिए, ठीक है। यह त्यौहार कप्पू केतु समारोह के दौरान भगवती कथा की संगीतमय प्रस्तुति के साथ शुरू होता है। इसे कन्निगी चरित्रम के नाम से जाना जाता है। कन्निगी चरित्रम कहाँ से रिलेट करेंगे आप? तो कन्निगी चरित्रम आपका शिल्पाधिकारम, शिल्पधिकारम जिसको कहा जाता है, तमिलों का सबसे बड़ा महाकाव्य, दूसरे संगम में रचित शिल्पधिकारम। इस देवी द्वारा पांड्य राज्य के वध की घटना को दर्शाया जाता है। मैंने अभी बताया पांड्यों की राजधानी मदुरै और पांड्य राज्य का पूरा वध कर देती है कन्नगी अपने किसमें, तो अपने प्रतिशोध में। उसके पति को मार दिया जाता है फांसी पर चढ़ा के, झूठे चोरी के आरोप में। बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। पोंगल के दौरान महिलाएं पायसम, चावल, गुड़ व नारियल की मिठाई तैयार करती हैं, जिसे मुख्य देवी को अर्पित किया जाता है। इस अनुष्ठान को अट्टू कलम्मा कहते हैं। क्या कहा जाता है? अट्टू कालम्मा कहा जाता है इस अनुष्ठान को। इसको ध्यान में रखिएगा, अट्टुकल पोंगल। अब जरा चालुक्य डायनेस्टी के बारे में पढ़ते हैं। चालुक्य भाई क्या है, एरिया देख लीजिए उनका कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। ये पूरा एरिया फैला हुआ है। यहाँ पर अलग चालुक्य थे, यहाँ पर अलग चालुक्य थे, यहाँ पर अलग चालुक्य थे। ओके, देखिए क्या है, शुरू से देखते हैं। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। चालुक्यों ने छठी शताब्दी से बारहवीं शताब्दी में दक्षिण भारत के मध्य के कुछ हिस्सों पर शासन किया। ना तो सुदूर दक्षिण ना तो सुदूर उत्तर, बीच के जो भाग है ना उस पर उन्होंने शासन किया। तीन अलग अलग लेकिन संबंधित चालुक्य राजवंश थे, बहुत ही मजबूत वंश थे ये। बादामी का चालुक्य, तीन अलग अलग लेकिन चालुक्य थे ये। बादामी के चालुक्य, पूर्वी चालुक्य, सबसे पुराने चालुक्य जिनकी राजधानी कर्नाटक बादामी वातापी थी। इसी बादामी से 500 किलोमीटर दूर अभी तेलंगाना के गांव में मंदिर मिली है हमें। उन्होंने छठवीं शताब्दी के मध्य से शासन किया। 642 में अपने सबसे महान राजा पुलकेशिन द्वितीय की मृत्यु के बाद उसका पतन हो गया। पुलकेशिन द्वितीय का तो नाम सुना ही होगा। पूर्वी चालुक्य, पुलकेशिन द्वितीय की मृत्यु के बाद पूर्वी चालुक्य वेंगी में राजधानी के साथ उभरा। पूर्वी चालुक्यों की राजधानी वेंगी। यूपीएससी में इसके राजधानी और राज्य से संबंधित सवाल पूछे गए हैं, आपसे ही पूछे जा सकते। राजधानी और राज्य पूछा, वेंगी के चालुक्य की राजधानी कहाँ थी? सॉरी, पूर्वी चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी? तो वेंगी, और बादामी उसकी राजधानी थी। पश्चिमी चालुक्य, बादामी चालुक्यों के वंशज से वे दसवीं शताब्दी के अंत में उभरे और कल्याणी से शासन किया। पश्चिमी चालुक्यों की राजधानी थी कल्याणी। द्वार समुद्रम के बारे में पूछा जा चुका है यूपीएससी में कि किस राज्य में वर्तमान में है। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, तो आपसे भी पूछा जा सकता है द्वार समुद्र किससे संबंधित है भाई, जरा सर्च कीजिएगा। ये देखिए, ये है चालुक्यों का पूरा डायनेस्टी का एरिया, जिससे आपके दिमाग में छप जाएगा कहाँ पर शासन करते थे ये। देखिए सुदूर दक्षिण ये है, इसमें चोल चेर पांड्य ही रहे हैं हमेशा लगभग में। बाद में इसमें कौन आते हैं तो चेलों का दूसरा उदय होता है, जिसके पश्चात यहाँ पर द्रविड़ शैली के मंदिर बनाए जाते हैं। इस बीच में आपको नागर शैली के मंदिर दिखेंगे, इसके ऊपर आपको पूरा का पूरा, इस बीच में आपको बेसर शैली दिखेंगे, इसमें पूरा नागर शैली आपको दिखता है उड़ीसा वगैरह में। ओके, पुलकेशिन द्वितीय के शासनकाल के दौरान चालुक्य राजवंश अपने चरम पर पहुंचा। पुलकेशिन द्वितीय ने कदम्बों, मैसूर के गंगों, उत्तरी कोंकण में मौर्यों, गुजरात के लाटों, मालवों, गुर्जरों को अपने अधीन कर लिया, सबको हराया इन्होंने। वह चोल, चेर, पांड्य राजाओं से भी अधीनता प्राप्त करने में सफल रहा। उन्होंने कन्नौज के राजा हर्ष और पल्लव राजा महेंद्र वर्मन को भी हराया। आपको याद है पुलकेशिन द्वितीय जिसने हर्षवर्धन को हराया था, जिसका हमें उल्लेख मिलता है पुलकेशिन द्वितीय के शिलालेख से, है ना। उसने फारस के राजा खुसरूर द्वितीय के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखे। प्रशासन व समाज, चालुक्यों के पास विशाल सेना थी जिसे पैदल सेना, घुड़सवार सेना, हाथी का एक प्रमुख नौसेना भी शामिल थी। इनके पास नौसेना भी थी। यद्यपि चालुक्य राजा हिंदू थे, फिर भी वह बौद्ध जैनों के धर्म के प्रति सहिष्णु रहे। भारत में कभी भी धर्मों का उत्पीड़न ऐसे नहीं किया गया, ठीक है। उन्होंने कन्नड़ और तेलुगु साहित्य के महान विकास में योगदान दिया। कन्नड़ और तेलुगु, इन दोनों के साहित्यों के विकास में बहुत बड़ा योगदान है किनका, इनका। उन्होंने जो सिक्के छापे उनमें नागरी और कन्नड़ की विदंतियाँ शामिल थी। उन्होंने मंदिर, शेर और सुअर, दाहिनी और कमल के कृपोटकर के साथ सिक्के भी ढाले। इनको, इन सभी चीज़ों के साथ उन्होंने सिक्के भी ढाले, मंदिर भी बनवाए सभी जगहों पर। ओके, वास्तुकला उन्होंने धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों विषयों को दर्शाते हुए गुफा बनाए। धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है कि धर्म के बिना कहानियाँ और चित्र, और धर्म से संबंधित कहानियाँ और चित्र दोनों। मंदिरों में सुंदर भित्ति चित्र भी हैं। भित्ति का मतलब दीवार पर। चालुक्यों के अधीन मंदिर बेसर शैली की वास्तुकला का एक अच्छा उदाहरण है। बेसर शैली द्रविड़ और नागर शैली का एक संयोजन है और बेसर शैली का इन्होंने बहुत अच्छे से उपयोग किया। एहलो मंदिर, लेडी खान मंदिर, सूर्य मंदिर, दुर्गा मंदिर, हचिम बलीगुड मंदिर, बादामी मंदिर, पडक्कल मंदिर, ये सब के सब किसके हैं तो चालुक्यों के द्वारा बनाए गए मंदिर हैं। समझ में आ गया। अगले न्यूज़ पर चल, अगला न्यूज़ तो यही है आपका। देखिए प्रधानमंत्री जी डुबकी लगाकर कर रहे हैं। उसके पश्चात एक और है कि डिज्नी, डिज्नी का आपने नाम सुना होगा, डिज्नी और रिलायंस जो है ये इंटरटेनमेंट में आज तक के सबसे बड़ा डील कर रहे हैं, जिसमें इकसठ परसेंट जो है भागीदारी रिलायंस की होगी। वाईकॉम जिसको आपने नाम सुना होगा, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि वाईकॉम जो है, जो मुकेश अंबानी के तहत में सीधा सीधा आता है, वाईकॉम 18 और किसके बीच में, डिज्नी के बीच में बहुत ही बड़ा पैक्ट साइन हुआ है। भारत में इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का सबसे बड़ा होगा ये। इसमें इकसठ परसेंट शेयर किसका होगा तो रिलायंस का होगा, और बाकी जो बच गया शेयर वो होगा डिज्नी का। डिज्नी दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है। किसके तौर में, इंटरटेनमेंट के में, फिल्मों को प्रोडक्शन से लेकर, फिल्मों को प्रोड्यूस करने से लेकर, फिल्मों के पैसे लगाने से लेकर, बनाने से लेकर, हर चीज़ की बात कर रहा हूँ मैं। तो उसमें वाईकॉम और डिज्नी का डील हुआ है। ये पूछा जा सकता है आपके पीटी फैक्ट में। आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन यहीं पर समाप्त होता है। कैसा लगा है वीडियो जरूर बताइएगा। थैंक यू सो मच आप सभी का वीडियो देखने के लिए।